नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं सामान्य ज्ञान से संबंधित कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं और यह क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और ये क्वेश्चंस रिपीट करते हैं, इसलिए ये क्वेश्चंस बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। सो ये जो वीडियो है ये आपके लिए हेल्पफुल होगा सभी प्रकार के एग्जाम में जिसमें सामान्य ज्ञान पूछे पूछा जाता है और UP lekhpal के लिए भी ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। और UP constable, stenographer, UP triple S C PET exam, SSC MTS और जो भी महत्वपूर्ण परीक्षाएं हैं जिसमें सामान्य ज्ञान सिलेबस के रूप में है उस उसके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सो ये वीडियो अंत तक देखिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। सो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? इसका आंसर है दोस्तों option C retinol. Vitamin A का रासायनिक नाम रेटिनॉल है। इसके साथ ही साथ आप आप लोग ये भी ध्यान रखिएगा कि विटामिन ए की कमी के कारण कौन सा रोग हो जाता है। विटामिन ए की कमी के कारण रतौंधी नामक रोग हो जाता है। सो यह भी आप लोग ध्यान रखिएगा। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, सती प्रथा का अंत कब हुआ था? सती प्रथा का अंत कब हुआ था? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। अठारह सौ उनतीस ईस्वी में सती प्रथा का अंत हुआ था। राजा राम मोहन राय के प्रयासों से अठारह सौ उनतीस ईस्वी में सती प्रथा का अंत हुआ था। आ, तीसरा क्वेश्चन है, कांग्रेस की स्थापना किसके शासनकाल में हुआ था? कांग्रेस की स्थापना किसके शासनकाल में हुआ था? तो इसका आंसर है दोस्तों, कांग्रेस की स्थापना हुआ था Lord option B Lord Dufferin के शासनकाल में कांग्रेस की स्थापना हुई थी और अठारह सौ पचासी ईस्वी में कांग्रेस की स्थापना हुई थी लॉर्ड डफरिन के शासनकाल में। चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, British East India Company, British East India Company ने अपनी पहली कोठी कहाँ स्थापित की थी? तो इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए सूरत। सूरत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी पहली कोठी स्थापित की थी। पांचवा क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व के मजदूर एकजुट हो किस क्रांति से संबंधित है? जो यह नारा है विश्व के मजदूर एकजुट हो किस क्रांति से संबंधित है? तो इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए रूस की क्रांति, या रूस की क्रांति से संबंधित है विश्व के मजदूर एकजुट हो।
छठा क्वेश्चन है दोस्तों, ड्री त्योहार, ड्री त्योहार किस राज्य से संबंधित है? ड्री त्योहार किस राज्य से संबंधित है? तो इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश। ड्री त्योहार अरुणाचल प्रदेश से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ओणम, ओणम किस राज्य से संबंधित है? ओणम, ओणम किस राज्य से संबंधित है? इसका आंसर है दोस्तों option A Kerala. Option A Kerala, Kerala Onam Kerala राज्य से संबंधित है। आठवां क्वेश्चन है, जीवधारियों को कितने वर्ग में, वर्गों में बांटा गया है? जीवधारियों को कितने वर्गों में बांटा गया है? इसका आंसर है ऑप्शन ए फाइव वर्गों में बांटा गया है। जीवधारियों को पांच वर्गों में बांटा गया है। ओके, अगला क्वेश्चन है, लाइकेन किस प्रदूषण का सूचक है? लाइकेन, लाइकेन किस प्रदूषण का सूचक है? इसका आंसर है ऑप्शन ए वायु प्रदूषण। लाइकेन वायु प्रदूषण का सूचक है। लाइकेन वायु प्रदूषण का सूचक है, ध्यान रखिएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा इन सब। अगला क्वेश्चन है ओपेक, ओपेक का कार्यालय कहाँ है? ओपेक, ओपेक का कार्यालय कहाँ है? सो ओपेक का कार्यालय है, इसका आंसर है ऑप्शन ए वियना। ओपेक का कार्यालय है वियना। अगला क्वेश्चन है statue of liberty, statue of liberty निम्न में से किसके द्वारा USA means United State of America को उपहार में दिया गया था? स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी किसके द्वारा यूएसए को उपहार में दिया गया था? इसका आंसर है ऑप्शन ए फ्रांस। फ्रांस के द्वारा स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी को, अ, यूएसए को उपहार में दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? इंटरनेशनल कोर्ट, इंटरनेशनल कोर्ट का मुख्यालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? इसका आंसर है option B, option B Netherland Hague में है। हेग एक शहर है और नीदरलैंड एक, अ, देश है जो यूरोप में, यूरोपीय एक कंट्री है, यूरोपियन कंट्री है। सो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय नीदरलैंड हेग में है। अगला क्वेश्चन है, जीव जगत, जीव जगत में आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? जीव जगत में आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? इसका आंसर है ऑप्शन बी कैरोलस लिनियस को। कैरोलस लिनियस को आधुनिक वर्गीकरण का पिता कहा जाता है जीव जगत में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जीव विज्ञान का।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में भारतीय संविधान का अनुच्छेद छिहत्तर किससे संबंधित है? भारतीय संविधान का अनुच्छेद 76 किससे संबंधित है? इसका आंसर है ऑप्शन ए महान्यायवादी, भारत का महान्यायवादी से संबंधित है अनुच्छेद 76। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विषय संघ सूची से संबंधित है? निम्न में से कौन सा विषय संघ सूची से संबंधित है? देखिए तीन प्रकार की सूचियां हैं, संघ सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची। सो इसमें पूछ रहा है निम्न में से कौन सा विषय संघ सूची से संबंधित है, तो संघ सूची से संबंधित है इसमें ऑप्शन सी बैंकिंग, बैंकिंग संघ सूची से संबंधित है। और इसके अलावा ये जो तीनों ऑप्शन है ये तीनों राज्य सूची से संबंधित है। ठीक, अगला क्वेश्चन है, मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने किया था? मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने किया था? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी बाबर। बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना किया था 1526 ईस्वी में। उसने पानीपत के जो पानीपत का जो प्रथम युद्ध था उसमें इब्राहिम लोदी को हराकर मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी बाबर ने। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? भारत का प्रथम वायसराय कौन था? इसका आंसर है भारत का प्रथम viceroy option B Lord Canning था। भारत का प्रथम viceroy option B Lord Canning था। और अगर ये पूछे कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल, तो इसका आंसर है Lord William Bentinck. Lord William Bentinck Bharat का प्रथम गवर्नर जनरल और भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग था, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? अंगूर, अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? इसका आंसर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, अंत तक देखिएगा वीडियो। अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो अंगूर में पाया जाता है आपका टार्टेरिक अम्ल, ऑप्शन बी टार्टेरिक अम्ल। अंगूर में टार्टेरिक अम्ल पाया जाता है। और सिट्रिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल किसमें पाया जाता है? सिट्रिक अम्ल संतरा या नींबू में पाया जाता है सिट्रिक अम्ल, यह भी ध्यान रखिएगा। और एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड पाया जाता है सिरके में, सिरके में एसिटिक एसिड पाया जाता है। तो ये सब फैक्ट याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है, भारत में कितने पिन कोड जोन है? भारत में कितने पिन कोड जोन है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए नौ। भारत में नौ पिन कोड जोन है, भारत में नौ पिन कोड जोन है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? इसका आंसर है ऑप्शन ए 1961 में एनसीईआरटी की स्थापना हुई थी।
अगला क्वेश्चन है, हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स का रंग कैसा होता है? हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स का रंग कैसा होता है? इसका नाम ब्लैक होने से इसका आंसर आप ब्लैक मत दीजिएगा कभी, क्योंकि इसका आंसर है हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स का रंग होता है नारंगी, नारंगी ऑरेंज कलर का होता है हवाई जहाज के बैक बॉक्स, ब्लैक बॉक्स का कलर। अगला क्वेश्चन है, रसायन विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? रसायन विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? इसका आंसर है ऑप्शन ए लेवासियर। लेवासियर को रसायन विज्ञान का पिता कहा जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे पहले औद्योगिक औद्योगिकीकरण किस देश में हुआ था? औद्योगिकीकरण का मतलब इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, जहां पे सबसे पहले औद्योग, छोटे बड़े औद्योग जो लगने शुरू हुए, वो सबसे पहले किस देश में प्रारंभ हुआ था? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए ब्रिटेन। ब्रिटेन में सबसे पहला औद्योगिकीकरण शुरू हुआ। अगला क्वेश्चन है, डच पैलेस, डच पैलेस किस नाम से जाना जाता है? डच पैलेस किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर है मटनचेरी महल। मटनचेरी महल, डच पैलेस को मटनचेरी महल के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, चीनी यात्री फाहियान, चीनी यात्री फाहियान किसके शासनकाल में आया था? चीनी यात्री फाहियान किसके शासनकाल में भारत में आया था? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में चीनी यात्री फाहियान आया था भारत में, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम भारतवर्ष का उल्लेख किस अभिलेख में मिलता है? सर्वप्रथम भारतवर्ष का उल्लेख किस अभिलेख में मिलता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हाथी गुम्फा अभिलेख में। हाथी गुम्फा अभिलेख में सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र मिलता है। अगला क्वेश्चन है, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। अशोक के शिलालेखों को सब सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? इसका आंसर है ऑप्शन ए जेम्स प्रिंसेप ने। जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के शिलालेखों को सबसे पहले पढ़ा था। अगला क्वेश्चन है, खेतड़ी नामक स्थान का संबंध किस खनिज से है? खेतड़ी नामक स्थान का संबंध किस खनिज से है? ये यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी में भी ये पूछा था ये क्वेश्चन। खेतड़ी नामक स्थान का संबंध किस खनिज से है? तो इसका आंसर है ए तांबा। तांबा से इसका संबंध है खेतड़ी नामक स्थान, और यह राजस्थान में है। जो खेतड़ी नामक स्थान यह राजस्थान राज्य में है और तांबा यहाँ पे पाया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, विद्युत रूप से परमाणु क्या है? जो परमाणु है वह विद्युत रूप से क्या है? देखिए एक जो परमाणु है, परमाणु के परमाणु में एक नाभिक होता है, नाभिक में होता है आपका न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन, नाभिक में न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन हो गया और न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन हो गया, और नाभिक के बाहर इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं, नाभिक के बाहर इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं। और हम जानते हैं कि न्यूट्रॉन उदासीन होता है, न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता, और प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित होता है, इलेक्ट्रॉन पे निगेटिव चार्ज होता है, ठीक। सो इलेक्ट्रॉन दोनों पे जो चार्ज होता है वह बराबर होता है, इसलिए यहाँ पे पॉजिटिव और निगेटिव, सो विद्युत रूप विद्युत रूप से परमाणु क्या हो गया, उदासीन हो गया, क्योंकि प्लस और माइनस, क्योंकि दोनों चार्ज आपस में बराबर है, दोनों कट जाते हैं, सो विद्युत रूप से परमाणु उदासीन हो गया, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी रेडियो सक्रिय वस्तु से उत्सर्जित अल्फा किरणें हैं, किसी रेडियो सक्रिय वस्तु से उत्सर्जित अल्फा किरणें हैं। अल्फा किरणें क्या हैं? देखिए अल्फा किरणें हीलियम का नाभिक होते हैं, ऑप्शन ए हीलियम, अल्फा किरणें हीलियम का नाभिक होती हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, सोडियम क्लोराइड में क्या है? सोडियम क्लोराइड में कौन सा बंध पाया जाता है? तो सोडियम क्लोराइड हम जानते हैं कि इसका फार्मूला होता है NaCl, इसका फार्मूला होता है NaCl। तो सोडियम क्लोराइड में कौन सा बॉन्ड पाया जाता है? सोडियम क्लोराइड में पाया जाता है आपका, यहाँ पे Na हो गया, प्लस हो गया और Cl पे माइनस चार्ज हो गया, तो इसमें आपका पाया जाता है विद्युत संयोजी बंध, आयनिक बॉन्ड, आयनिक बॉन्ड या विद्युत संयोजी बंध, ऑप्शन बी। सोडियम क्लोराइड में क्या पाया जाता है? विद्युत संयोजी बंध या आयनिक बॉन्ड। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन वहन करता है, इलेक्ट्रॉन क्या वहन करता है? इलेक्ट्रॉन पे धनावेश होता है, ऋणावेश होता है या इलेक्ट्रॉन उदासीन होता है? तो मैं पहले ही आपको बताया हूं कि इलेक्ट्रॉन पे निगेटिव चार्ज होता है, ऋणावेशित चार्ज होता है, तो इलेक्ट्रॉन वहन करता है ऋणावेश, ऑप्शन बी ऋणावेश। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है। जो आधुनिक आवर्त सारणी हम लोग पढ़ते हैं ना, आधुनिक आवर्त सारणी, वह मुख्यतः किस पे आधारित है? वह आधारित है परमाणु क्रमांक पे आधारित है, वह परमाणु क्रमांक पर आधारित है। ओके, अगला क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? न्यूट्रॉन की खोज ना चैडविक ने की थी। न्यूट्रॉन की खोज ऑप्शन बी चैडविक, न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी।
अगला क्वेश्चन है, एल्केन का सूत्र क्या है? हम जब कार्बनिक रसायन में पढ़ते हैं एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, तो वह एल्केन, एल्केन का सूत्र क्या है? तो एल्केन हम जानते हैं, एल्केन का सूत्र है C N H two N plus two, ये है एल्केन का सूत्र। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा एल्केन का सूत्र। और अगर आपको एल्कीन का भी याद रखना है, एल्काइन का भी याद रखना है, तो क्या करना है आपको, जस्ट इसमें से एल्केन फिर एल्कीन, एल्कीन में से दो घटा दो, तो एल्कीन में से आप दो घटाएंगे तो ए एक कैंसिल हो जाएगा, तो एल्कीन का क्या हो जाएगा C N H two N, C N H two N, ये हो जाएगा आपका एल्कीन का। फिर एल्काइन का, एल्काइन का सूत्र क्या है, फिर दो घटा दीजिए तो ए हो जाएगा एल्काइन का सूत्र हो जाएगा C N H two N minus two, alkyne का सूत्र हो जाएगा। दो घटाने से आपको एल्कीन और एल्काइन का सूत्र निकल जाएगा, आप सिर्फ एल्केन का अगर याद रखें तब भी। अलगा अगला क्वेश्चन है, लोहे में जंग लगने पर उसके भार में क्या परिवर्तन होता है? जब लोहे में जंग लगता है तो उसके भार में क्या परिवर्तन हो जाता है? देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब लोहे में जंग लगता है तो उसका भार बढ़ जाता है, या दोस्तों उसका भार बढ़ जाता है, ध्यान रखिएगा, भार बढ़ जाता है, लोहे में जंग लगने से उसका भार बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आदर्श गैस नहीं है? निम्न में से कौन सा आदर्श गैस या नोबेल गैस नहीं है? हम लोग जानते हैं नोबल गैस कौन कौन सा है, जो लास्ट का होता है हीलियम, हीलियम, आर्गन, नियान, ये सब नोबेल गैस हैं, लेकिन हाइड्रोजन एक नोबेल गैस नहीं है। इसमें पूछ रहा है कौन सा गैस आदर्श गैस नहीं है, तो हाइड्रोजन आदर्श गैस नहीं है। उसके अलावा नियॉन, हीलियम, आर्गन, ये सब आदर्श गैस है, नोबेल गैस है। अगला क्वेश्चन है, अम्ल वर्षा मुख्यतः किसके कारण होती है? अम्ल वर्षा मुख्यतः किसके कारण होती है? तो इसका आंसर है अम्ल वर्षा मुख्यतः सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होती है, सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होती है। और अम्ल वर्षा का जो पीएच मान होता है ना, फाइव से फाइव से सिक्स के बीच में होता है अम्ल वर्षा का पीएच मान होता है। इसके कारण, अम्ल वर्षा के कारण जो घरों का जो पेंटिंग होता है वो धुंधला पड़ जाता है, कोरोजन का भी खतरा होता है, बहुत सारे इसके नुकसान हैं। कठोर जल के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो कौन सा कथन गलत है, तो इसका ध्यान रखिए, कौन सा कथन गलत है, तो ए कथन गलत है। ए, उबालने से कठोरता दूर हो जाती है, ये गलत है, तो आंसर आपका ए होगा, क्योंकि ये पूछ रहा है कौन सा कथन गलत है और ये दोनों सही है। कठोरता, कठोर जल साबुन के साथ झाग नहीं देता, ये भी सही है। सी ए ओ के उपयोग से कठोरता दूर की जाती है, भी सही है, लेकिन ये पूछ रहा है कौन सा कथन गलत है, तो ऑप्शन ए उबालने से कठोरता दूर हो जाती है, कथन गलत हो तो इसका आंसर ए होगा ए। अगला क्वेश्चन सर, भारी, भारी जल, भारी जल का मतलब डी टू ओ का अणुभार क्या है? D two O, D two O का अणुभार क्या है? ठीक है, भारी जल का अणुभार होता है बीस, भारी जल का अणुभार क्या होता है? बीस। ओके, भारी जल का अणुभार होता है बीस। और एच टू ओ का अणुभार क्या है? एच टू ओ का अणुभार क्या है? ठीक है, एच टू ओ का अणुभार होता है आपका अट्ठारह, एच टू ओ का अणुभार होता है अट्ठारह। ओके, और भारी जल का अणुभार बीस होता है। अगला क्वेश्चन है, शुद्ध सोने की माप है, शुद्ध सोने की माप क्या है? शुद्ध सोने की माप है चौबीस कैरेट गोल्ड, चौबीस कैरेट गोल्ड को शुद्ध सोना कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक रबर बहुलक है, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? प्राकृतिक रबर बहुलक है आइसोप्रीन का बहुलक है प्राकृतिक रबर, प्राकृतिक रबर आइसोप्रीन का बहुलक है प्राकृतिक रबर। ओके, अगला क्वेश्चन है, ब्रह्मा समाज की स्थापना किसने की थी? ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, नील दर्पण पुस्तक के लेखक कौन है? नील दर्पण पुस्तक के लेखक कौन है? इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए दीन बंधु मित्र। तो ये आज का अंतिम क्वेश्चन था दोस्तों। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। और।